Hello everyone, I am Dr. Pawan Kr.Jha from CIMAGE Group of Institution. Today we'll discuss what do you mean by accounting concept. जैसे कि प्रीवियस वीडियोस में हम लोग समझे थे अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट क्या होता है। तो बेसिकली हम तीन कॉन्सेप्ट के बारे में बताए थे। फर्स्ट बताए थे बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट, सेकंड बताए थे गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट और थर्ड बताए थे मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट। यहाँ पर जो हम लोग बेसिक अगर हम लोग बात करें तो अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट होता क्या है, थोड़ा इसको हम लोग एक बार फिर से रिकॉल करेंगे। अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट मतलब जो भी बिजनेस ट्रांजैक्शन होते हैं उन सभी बिजनेस ट्रांजैक्शन को बिजनेस के बुक्स में कैसे रिकॉर्ड की जाए, यानी उसको रिकॉर्ड करने के लिए जो भी वेरियस रूल्स हैं या जो आइडियाज़ हैं या जो प्रिंसिपल हैं उसी को हम लोग अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट कहते हैं। तो बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट जो बताए थे फर्स्ट में, उसमें ये बताए थे कि इस कॉन्सेप्ट में business and businessman both are separate. और बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट को हम कई नामों से जानते हैं, जैसे कि सेपरेट एंटिटी कॉन्सेप्ट या अकाउंटिंग एंटिटी कॉन्सेप्ट। दूसरा डिस्कशन किए थे going concern concept. Going concern concept बताए थे कि बिजनेस और बिजनेसमैन जो है सो बोथ आर क्या, आ, मतलब बिजनेस का जो लाइफ होता है वो डिफिनिट होता है, बट जो बिजनेसमैन का लाइफ होता है वो इनडिफिनिट होता है। यानी बिजनेसमैन का जो लाइफ होता है वो डिफिनिट होता है और बिजनेस का जो लाइफ होता है वो ये इनडिफिनिट होता है। आज today will discuss what do you mean by इसका जो बेसिक जो फोर्थ कॉन्सेप्ट है वो कहता है अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट। यानी अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट क्या होता है। जैसे कि हम सभी कोई जानते हैं कि जितने भी बिजनेस होते हैं, जितने भी बिजनेस वर्ल्ड, जितने भी कॉर्पोरेट सेक्टर हैं, उन सभी को अपना एक अप्रोप्रिएट सेगमेंट फॉलो करना पड़ता है। यानी अप्रोप्रिएट सेगमेंट के बाद ही वो अपना result as well as position को फाइंड आउट करते हैं। तो अकाउंटिंग पीरियोडिसिटी कॉन्सेप्ट ये बताता है मुझे कि हर एक बिजनेस को कोई ना कोई एक अप्रोप्रिएट सेगमेंट एज्यूम करना है। मतलब according to the accounting period concept, the life of the business is divided into appropriate segment. यानी जो बिजनेस का लाइफ होता है उसको एक अप्रोप्रिएट सेगमेंट में डिवाइड कर देता है। जैसे एग्जांपल, अगर कोई कंपनी मान लीजिए आज हम स्टार्ट किए हैं और उस कंपनी का एस्टिमेटेड लाइफ हंड्रेड ईयर है, तो क्या हम उस कंपनी का जो रिजल्ट है वो आफ्टर हंड्रेड ईयर्स जानना चाहेंगे? नहीं। यहीं पर ये कॉन्सेप्ट आता है कि अकाउंटिंग पीरियोडिसिटी कॉन्सेप्ट ये मुझे बताता है कि हर एक बिजनेस को एक पीरियड एज्यूम करना है, चाहे हाफ ईयरली हो, चाहे क्वार्टरली हो, चाहे मंथली हो, या फिर चाहे क्या हो, ईयरली हो, but not a more than a year, एक साल से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। ये मुझे अकाउंटिंग पीरियोडिसिटी कॉन्सेप्ट बताता है। जनरली सभी बिजनेस का जो है सो लगभग ट्वेल्व मंथ का ही होता है। और हालांकि ये रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि ट्वेल्व मंथ का ही होना चाहिए, वो क्वार्टरली भी कर सकते हैं, वो हाफ ईयरली भी कर सकते हैं और वो मंथली भी कर सकते हैं, बट डे टू डे आप स्टेटमेंट को प्रिपेयर नहीं कर सकते हैं। तो पीरियडिसिटी कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट जो है ये कहता है कि कॉस्ट कॉन्सेप्ट। अब कॉस्ट कॉन्सेप्ट क्या होता है कि कॉस्ट कॉन्सेप्ट मुझे ये बताता है कि जो भी आपके पास में एसेट्स है, खास करके जो फिक्स्ड एसेट्स है, उन एसेट्सों को बिजनेस के बुक्स में हमेशा original cost less proper depreciation, जैसे कि हम लोग गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट में भी समझे थे कि एक एग्जाम्पशन ये भी था कि fixed assets are valued at cost less proper depreciation. मतलब कॉस्ट, कॉस्ट का मतलब हुआ ओरिजिनल कॉस्ट। अगर मान लीजिए कि कोई भी एसेट्स आज हम एक फर्नीचर परचेज किए पाँच सौ रुपया में, तो उसका अगर मान लो टेन परसेंट उसका डेप्रिसिएशन चार्ज हम कर रहे हैं, तो at the end of the first year उसका जो फर्नीचर का वैल्यू होगा वो फोर हंड्रेड फिफ्टी होगा। लेकिन मार्केट प्राइस जैसे ही हम देख रहे हैं तो वो उस फर्नीचर का जो मार्केट प्राइस हो रहा है वो आपको लगभग साढ़े पाँच सौ हो रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम उसको साढ़े पाँच सौ पर रिकॉर्ड करेंगे, मतलब कि जो उस बिजनेस में, जो उस बिजनेस के द्वारा उस एसेट्स को परचेज करने के समय पेमेंट किया गया, यानी ओरिजिनल कॉस्ट पर ही each and every time assets को क्या करना है, रिकॉर्ड करना है। तो ये मुझे कॉस्ट कॉन्सेप्ट बताता है। एक एग्जाम्पल भी यहाँ पर बताया गया है कि अगर मान लो कोई शेयर है, अब शेयर आज हम परचेज किए पचास हज़ार में और मान लो उस शेयर का कीमत कितना हुआ अगले अकाउंटिंग ईयर में साठ हज़ार हो गया, तो क्या हम अगले अकाउंटिंग ईयर में साठ हज़ार शो करेंगे? नहीं, उस शेयर को बिजनेस के बुक्स में हम कितना पचास हज़ार ही रिकॉर्ड करेंगे। तो कॉस्ट कॉन्सेप्ट बताता है कि कितना पैसा बिजनेस के पास से उस प्रॉपरली एसेट्स को परचेज करने में इन्वेस्ट किया गया। हाँ, अब डेप्रिसिएशन का सवाल है तो डेप्रिसिएशन वो फिक्स भी और डिमिनिशिंग भी उसको फॉलो कर सकते हैं, ये बिजनेस के ऊपर में डिपेंड करता है कि कौन से मेथड, लेकिन कॉस्ट लेस प्रॉपर डेप्रिसिएशन अगर वो फिक्स करते हैं तो इनकम टैक्स अथॉरिटी के द्वारा उसको वैलिड नहीं माना जाता है, लेकिन अगर डिमिनिशिंग करते हैं तो वैलिड होता है, वो नहीं प्रूफ के रूप में आप उसको दिखा सकते हैं। अनदर जो कॉन्सेप्ट है उसको हम लोग कहते हैं dual aspect concept. Dual aspect concept जैसे कि इसका नाम ही है कि डबल, यानी each and every monetary transaction has two fold aspect. जितने भी ट्रांजैक्शन हम लोग बिजनेस के बुक्स में रिकॉर्ड करते हैं तो उसको डबल एंट्री सिस्टम के बेसिस पर ही रिकॉर्ड करते हैं, यानी one person is called receiver then another person is called क्या, गिवर। तो ये हम लोग को समझना है कि डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट ये मुझे बताता है कि every transaction has two aspect and an accountant should record both the aspect of every transaction. यानी जो अकाउंटेंट होते हैं वो बिजनेस के बुक्स में जो भी मॉनेटरी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते हैं तो उसको डुअल एस्पेक्ट पर ही करते हैं। यानी जैसे मान लो कि sold goods to Ram is rupees five thousand, तो अब राम को सामान बेचे पांच हजार का, तो इसका मतलब है कि जब बिजनेस के बुक्स में हम उसको रिकॉर्ड करते हैं अकॉर्डिंग टू द रूल, जो भी accounting rule for debit and credit है उसको फॉलो करते हुए हम क्या करते हैं कि Ram account DR to sales account, यानी एक one account is debited then another account is क्या क्रेडिटेड। यही मुझे डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट मुझे बताता है। मतलब एवरी डेबिट, मतलब for every debit there is a corresponding and equal credit, मतलब जितना डेबिट हुआ है उतना ही क्रेडिट होगा, अदरवाइज उसका कभी भी result as well as well as position सही नहीं आएगा। तो ये मुझे डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट बताता है। तो आज के सेशन में हम लोग तीन अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट समझे, एक अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट, एक कॉस्ट कॉन्सेप्ट और एक डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट। तीन उससे पहले प्रीवियस वीडियो में समझे थे, तो तीन तीन छः हो गया, और बाकी जो रिमेनिंग होगा वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में इसको डिस्कशन करेंगे। Thank you all of you.